हेलो दोस्तो राम राम एक न्यू रेसिपी के साथ आपने साथ यह रेसिपी अभी तक नहीं देखी होगी मैं आज बनाने वाला हूं बसेंड़े बेशन की सबजी एक नए स्टाल में यह मैंने एक बसेंड़ा छील लिया है और इसे मैं लंबे-लंबे स्टाल में शेक दूंग कि वसेंड़े अओबनने रग दिया मैँ तब तक भी संगों भी संगों मतलम आटे में आटे की तरह मैं थोड़ा से नमक डाल आज है हलकी लालमित कि राली हं अगम इसे अच्छे से थोड़ा से एक चमच वाईल डारेंगे हींडाला है मैंने हल्का सा वाईल लगाएंगे एक चमच छुटा और इसे हम अच्छे से मत लेंगे जा जाने आट आट की तरह गूंदना है अगर कर दो एल तक हमारी कडाई तेल गरम होगा और हम हुदर उन्हें बनाना स्टार्ट करते हैं compare ए इस सटेप के फिंगर की तरह बनाना स्टार्ट करदीए है कि से हम थोड़ा्स उटा करेंगे और हम इसे साइज विंग तो स्सुल तर्म commentometर3 की मिन्ग इस तरीका से हम सार्म हम अब मेने तलने चला गरम हो चुका है, अब मैंने एक एक करके शारे को छोड़ दूंगा, तेज को नहीं होना चाहिए, हमें मीडियम पर रखना है, और मैंने सबको एक साथ तलूंगा, कि मैंने सब को तल रख दिया है मेरे अच्छे से तलेंगे मेरे अच्छे से दिखिए एक भी कोई नहीं है इसका मतलब मेरा अच्छा सा लगा था एक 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 करके पलट लेंगे इसे पड़ल लिया है तो यह मैंने मसाले के लिए एक प्याज लिया है एक टमाटर लिया है हम इने एक साथ मिक्सी में सब पीस लेंगे और थोड़ा साध रखका टोड़ा लिया है अब ने प्याज अध्रक लसन डाव और रहा हूं मैं अब यह अध्रक वैने दो अरी मिर्च लेंगे पीस लेंगे पीस लेते हैं मैंने पीस लिया है देटीनी रख पेस्ट बनके तयार है अब उदर मैंने कड़ाई रखी रख ती ती उसमें से तेल कम कर दिया है अब मैं अब यह क्षूर दिया है चीरिकों अच्छे से चटक निए खेसे चटक गया है मैंने थोड़ा सा हींग मार दिये स्वाए दनुसार आप इंखातें डाल ली सकते नहीं भी टाल किके तो मैंने एक पेस्ट डाल दिया अब हम शीके पेस्ट को पकाना है पेस्ट को हम चला लेंगे और हम पेस्ट को अच्छे पकाएंगे हम जब तक हमारा पेस्ट पक नहीं जाएगा अच्छे मसाला हमारा पक गया है अब मैं इसमें नमेक खेड़ करते हैं हल्दी लालमिस पाउडर दन्या पाउडर घर का मसाला करेस्ट के हुई कस्तूरी में थी थोड़ी अच्छे से चला लेंगे हम अब और अब इसे ढख के रख देंगे पकने के लिए दो मिलिट के लिए दो मिलिट हो गए है हम उगार के देखते हैं देखे वार मसाला पक गया है तेल छोड़ दिया है हमिसे अच्छे से चला लेते हैं मसाला हमारा अच्छे से पक गया है मैं इसमें थोड़ा करम पानी अड़ कर रहा हूँ कि हम इसके दो मिलेट के लिए ऐसे पकने देंगे हमारा मसाला बिल्गुल अब पकते रेडियो हो गया है अब हम इसमें आड़ कर देते हैं यह को जो हमने कोपते से बनाएं यह एड़ कर दिया है मैंने अच्छे से चला लेंगे अच्छे पूल घाएंगे और हम हलका से अटान करेंगे आपकर आपकने के लिए चलिए दो मिलंट हो गया है मुद्य हो गया है कि आदे कि हमारे ये बन के वे एक जम फूल के बढ़िया भी हो गए है एक जम सिग गये हैं चलिए अब हम इसे परोष्ट है और यह हम थोड़ा से सब्सक्राइब हो गई है पसंद आई हो तो लाइक कमेंट सब्सक्राइब प्लीज जरूर करना